इस बीच एक और बड़ी खबर का रुख करते हैं, जहाँ सीएम शिवराज सिंह चौहान ने केंद्रीय मंत्री मनसुख मांडवीय से चर्चा की है। ब्लैक फंगस की वर्तमान स्थिति के बारे में अवगत कराया। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहाँ आपको बता दें कि केंद्रीय मंत्री मनसुख मांडवीय से भी चर्चा की है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, जहाँ मंत्री मांडवीय ने सीएम शिवराज सिंह चौहान को आश्वासन दिया है। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, ब्लैक फंगस के उपचार को लेकर यहाँ पर किस तरह से व्यवस्था की गई है उसको लेकर केंद्रीय मंत्री मनसुख मांडवीय से चर्चा की है। मंत्री मांडवीय ने सीएम शिवराज सिंह चौहान को आश्वासन भी दिया है, जहां ब्लैक फंगस के इंजेक्शन की आपूर्ति जल्द की जाएगी, इस तरह की बात की है। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां सीएम शिवराज सिंह चौहान ने केंद्रीय मंत्री मनसुख मांडवीय और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से चर्चा की है और प्रदेश की स्थिति को लेकर अवगत कराया, जहां मंत्री मांडवीय ने सीएम शिवराज सिंह चौहान को आश्वासन दिया है कि ब्लैक फंगस के इंजेक्शन की आपूर्ति जल्द ही की जाएगी।
हेलो।
तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां सीएम शिवराज सिंह चौहान ने केंद्रीय मंत्री मनसुख मांडवीय और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से चर्चा की है। इस दौरान केंद्रीय मंत्री मांडवीय ने मुख्यमंत्री को आश्वासन दिया है कि केंद्र सरकार ब्लैक फंगस के उपचार में आने वाले इंजेक्शन की आपूर्ति जल्द ही प्रदेश को करेगी। तो वहीं केंद्रीय मंत्री ने मुख्यमंत्री को बताया कि केंद्र सरकार ब्लैक फंगस के इन्फेक्शन इंजेक्शन विदेश से भी आयात कर रही है। आपको इसी के साथ बता दें कि सीएम शिवराज सिंह चौहान फिलहाल इंदौर पहुंच चुके हैं और इंदौर में भी आज एक बैठक करने जा रहे हैं, जहां क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप के सदस्यों के साथ चर्चा की जाएगी और कोरोना की स्थिति के बारे में अवगत कराते हुए या उनसे जानकारी लेते हुए ब्लैक फंगस इन्फेक्शन के बारे में भी यहां अवगत किया जाएगा। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां सीएम शिवराज सिंह चौहान ने केंद्रीय मंत्री मनसुख मांडवीय और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से चर्चा की है। मंत्री मांडवीय ने सीएम शिवराज सिंह चौहान को आश्वासन दिया है। और इसी खबर पर चर्चा के लिए हमारे साथ न्यूज रूम से लाइव जुड़ गए हैं एसोसिएट एडिटर गीत दीक्षित जी। गीत जी, सीएम शिवराज सिंह चौहान ने पीएम मोदी और केंद्रीय मंत्री मनसुख मांडवीय से चर्चा की, क्या कुछ चर्चा में निकलकर सामने आया?
रितु, मैं आपको बता दूं, मध्य प्रदेश में ब्लैक फंगस की जब से आमद हुई है और खासकर इंदौर में सबसे ज्यादा मरीज निकल के आए हैं, इंदौर हो चाहे भोपाल है, जब जबलपुर हो, लेकिन इन सबसे ज्यादा ज्यादा इंदौर में मरीज निकल कर आए हैं। इसको लेकर, इसकी दवाई, इसके इंजेक्शन को लेकर लेकर आज शिवराज सिंह चौहान ने मध्य प्रदेश के, के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से पहले संवाद किया। संवाद करने के बाद ब्लैक फंगस को लेकर जो तमाम तैयारियाँ हैं, तमाम जो दिक्कतें आ रही हैं उसको लेकर बात करी। उसके बाद उन्होंने केंद्रीय मंत्री मनसुख मांडविया से मनसुख मांडविया से जो उनसे संवाद हुआ है उसमें साफ तौर पर उन्होंने एक आग्रह किया है कि ब्लैक फंगस को लेकर जो इंजेक्शन है वो हमें उपलब्ध करा दी जाए, जिससे मरीजों की सुरक्षा की जा सकती है। इसको लेकर जब केंद्रीय मंत्री ने उनको आश्वस्त किया है कि विदेशों से जो आयात होने के बाद आपको तत्काल प्रभाव से उपलब्ध कर, मैं आपको बता दूं सबसे बड़ी बात है कि प्रधानमंत्री और केंद्रीय मंत्री ने मुख्यमंत्री को आश्वस्त किया है कि आपको जल्दी एक खेप जो है इंजेक्शन की उपलब्ध करा जाएगी।
जी।
लेकिन जहां आज सबसे बड़ी बात है कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री इंदौर में क्राइसिस मैनेजमेंट की बैठक को लेकर, और इसमें कहीं ना कहीं ये ब्लैक फंगस को लेकर बड़ी बात आएगी। ब्लैक फंगस के सबसे ज्यादा मरीज हैं और उसके बाद वहां पर एक पिछले दिनों एक दवा बाजार में एक गोडाउन में आग लग गई थी, जो सीरम कंपनी का गोडाउन था।
जी।
सीरम गोडाउन की कंपनी आग लगने के बाद वहां कई तमाम इंजेक्शन जक्कल खाक हो गए थे। इंदौर जैसे शहर में मुख्यमंत्री की मौजूदगी, ब्लैक फंगस को लेकर क्या तैयारी और क्या निर्देश, ये हमको देखने को मिलेंगे। ऋतु,
बिल्कुल, इसके साथ एक सवाल ये भी कि फिलहाल तो सीएम शिवराज सिंह चौहान को यहाँ पर आश्वासन दे दिया गया है कि ब्लैक फंगस इन्फेक्शन से निपटने के लिए या फिर उसके इंजेक्शन और दवाई जो भी है सुचारू रूप से व्यापक स्तर पर दी जाएगी और किसी भी तरह की कुछ भी नुकसान नहीं होगा। लेकिन सवाल ये कि अभी अगर केंद्र और राज्य सरकार का जिक्र किया जाए तो ब्लैक फंगस इन्फेक्शन से निपटने के लिए कितनी तैयार है?
देखिए, ब्लैक फंगस को लेकर मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने लगातार बैठ के इस क्राइसिस मैनेजमेंट की बैठकों में कहा था, वो जो रोज कोरोना की समीक्षा की बैठक होती उसमें ब्लैक फंगस को लेकर भी चर्चा होती। और पिछले दिनों उन्होंने साफ तौर पर सख्त निर्देश दिए थे कि प्रदेश के पांच मेडिकल कॉलेजों में ब्लैक फंगस को लेकर स्पेशल वार्ड तैयार की जाए और वो स्पेशल वार्ड तैयार भी हो गए। स्पेशल वार्ड में इलाज भी चल रहे हैं, चाहे भोपाल की बात कर लें, चाहे रीवा बात कर लें, चाहे जबलपुर बात कर लें, चाहे इंदौर बात कर लें, इन इनमें सब में सब मेडिकल कॉलेजों में स्पेशल वार्ड बना दिए गए हैं। लेकिन इसकी मरीज लगातार बढ़ते जा रहे हैं, इसको लेकर सरकार और तैयारी कर रही है, लगातार मॉनिटरिंग कर रही है। इसके लिए नोडल नोडल अधिकारी नियुक्त कर दिए गए हैं। मुख्यमंत्री लगातार ब्लैक फंगस की रोकथाम को लेते हुए इसका संक्रमण ज्यादा ना बढ़े, इसको लेकर निरंतर तैयारियों का जायजा लेते रहे।
बिल्कुल, लगातार शिवराज सरकार यहाँ पर तत्पर सख्त होती हुई नजर आ रही है। और ऐसे में एक चीज और यहाँ पर देखी गई कि जब ब्लैक फंगल इन्फेक्शन ने दस्तक दी थी और इसके इंजेक्शन मार्केट में आए थे तो कालाबाजारी की खबरें भी निकलकर सामने आ रही थी, क्योंकि कोरोना महामारी में कालाबाजारी की किस तरह से तस्वीरें निकलकर सामने आई वो सबके सामने थी। तो ऐसे में कालाबाजारी जैसी चीजों को रोकने के लिए किस तरह की सरकार की रणनीति?
देखिए, मुख्यमंत्री ने काला अभी ब्लैक फंगस को लेके बहुत ज्यादा इंजेक्शन्स और दवाई वो उपलब्ध नहीं है, लेकिन जितनी दवाइयां उपलब्ध हैं उनकी कालाबाजारी रोकने के लिए मुख्यमंत्री ने पिछले दिनों भी साफ साफ तौर पर कह दिया, खासकर जिला कलेक्टर को फ्री हैंड दे दिया था कि कालाबाजारी किसी हालत में नहीं की जाएगी, जिसने कालाबाजारी करी उसके खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई की जाएगी। लेकिन जहां इंजेक्शन अगर की सप्लाई प्रॉपर शुरू हो जाती है ऋतु, तो सबसे बड़ी बात है कि जिला प्रशासन के पास ये सबसे बड़ी महती जिम्मेदार होगी कि कालाबाजारी ना हो ब्लैक फंगस के इंजेक्शन, क्योंकि रेमडेसिविर को लेके लगातार केसेस आए, केसेस आने के बाद आपने देखा सबसे बड़ा मामला जबलपुर का था, इंदौर का था, ग्वालियर में पकड़े गए।
जी।
इसमें वो लोग तमाम शामिल थे जो अस्पतालों से जुड़े हुए हैं, चाहे हेल्थ वर्कर हैं। इसलिए मुख्यमंत्री चाहते हैं कि ब्लैक फंगस के इंजेक्शन में किसी तरह की कोई कालाबाजारी ना हो। ऋतु।
जी आ, बिल्कुल, आप हमारे साथ जुड़े उसके लिए आपका बहुत शुक्रिया। तो बड़ी खबर आपको बताते हैं, जहां सीएम शिवराज सिंह चौहान ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्रीय मंत्री मनसुख मांडविया से चर्चा की है। इस दौरान मंत्री मांडविया ने सीएम शिवराज सिंह चौहान को आश्वासन दिया है कि ब्लैक फंगस के इंजेक्शन की आपूर्ति प्रदेश में जल्द की जाएगी और किसी तरह की कोई कालाबाजारी नहीं की जाएगी। उसको लेकर सरकार सजग है और आगे की रणनीति बनाती हुई भी नजर आ रही है।